गवुराम की नगरी अयोध्या में आने वाले श्रधालों के लिए एक अच्छी खबर है। राम लला के मंदिर में विराजमान होने के बाद से देश विदेश से भक्तों और परेटकों के आवाजाही में काफी बढ़ोतरी हुई है। कई बार लोग भीड़भार की वजह से या फिर समय की वजह से पूरे शहर के मंदिर के दर्शन एक साथ नहीं कर पाते हैं। उनके लिए सरकार की ओर से एक बड़ी सौगात है। वाटर मेट्रो बोट और अब अयोध्या में हॉट एर बलून की शुरुआत हो गई है। पहली बार इस बलून से यत्रा कर रह शरधालों का कैसा रहा अनुभव चलिए जानते हैं। जीव बहुत अच्छा था यह जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर एक साइड हमें पूरी सर्यूमाता के दर्शन होते हैं। आप यहां पर सन्राइज के साथ बहुत अच्छा था और आप इसको मतलब अगर आपको एक होलिस्टिक लेना है एक एर में जाके एक हाइट पर जाके तो यह बहुत अच्छा ऑप्शन है और यह हम लोग में जैसा भी एक्सपीरियंस था हमारा वह बहुत अच्छा था यह पूरा साथ से आठ मिनिट का था नीचे से उपर जाना उपर होलो ना मेरे आयुद्या में पहली बार मुझे ऐसा कुछ देखने को मिला तो मैं तो यहां राम लाला के दर्शन करने आई थी और ऐसा कुछ पता लगा कि कुछ नया हो रहा है तो मुझे तो बहुत जादा एक सबी मंदिरों का शिखने को मिलेगा और पूरा मतलब अयोध्या की कुछ वियू देखने को मिलेगी तो ब candle कि थे होट एर बैलून सेवा का तैंकिया तो को को महज 999 रूपय में 7-8 मिनट तक आस्मान से अयुध्या के धार्मिक अस्थनों के दर्शन कराएगी। एक तैसमें में ही श्रद्धालू इस यात्रा का आनन दुर ले सकेंगे। अपने में एक एडवेंचर का अच्छा लोगों कंदुस काफी रोचत रहता है उपर से किसी भी सहत को उपर से देखने का अलग अनभो होता है तो उसी को देखते हुए अभी यहां पर आज इस्टार्ट किया गया है और जनली इसकी टाइमिंग जो है वह मौनिंग में हवा क अब यहां अच्छी पहल है कि यहां पर जो मौके के जितने वी उच्छा दिकारी हैं वह काफी बिजणरी हैं और अभी हमारे हैं अध्या में राम जनम भूमी कनग भवान और हनमान गड़ी और नागेश्च वनात ऐसे दोचा प्रमुख स्थनों के दर्शन के बाद बहुत अलब समय में लोगों की आत्राएं वो हो जाती है समाप चुराती है एक दो दिर्शे तीन दिर्शे आत्राओं में अलग-अलग अनुबहों को दिया जा सके उसी को देखते हुए यह सुरुवात की जाई है जनरली पर देश में इसका जो चल रहा है वह तो पंदा स प्रोफेशनल पाइलेट होता है उनको छोड़के दो से तीन लोग एक बार में इसके अंदर राइड करता है यह पूरा पांस से आठ मिनट के बीच का राइड रहता है पुरा उपर से नीचे आने जाने में आजमी का अभी एक टेंडम है फ्री फ्लाइड नहीं है क्योंकि पास में ही अरपोर्ट है इसलिए इसको फ्री फ्लाइड नहीं करते हैं और नदी का किनारा है तो एक तरफ रज्यू जी का दर्शन और अध्या का दर्शन तो बहुत भी हंगम देश होता है इसका होट एर बैलून चुकि फैमिली राइड है इस लिए इस बैलून में एक होता है तो जो आते हैं को इसमें काफी आनन्द आता है और उसे ऐसे भी टूरिस्त आनन्द लें सकते हैं सर्य वह 500 फिट तक उपर जाएगा सर यह एक तैदर रोटेर वलून है इसमें इसमें फोर रोप लगी हुई होती है और मतलब यह एक लिमिटेड उपर जाता है यह फ्री प्लाइन नहीं है यह उपर जाएगा उपर से पूरा व्यू आप रिवर का भी देख सकते हैं और जो इधर से उधर का पूरा व्यू से आयोध्या नगरी को दुनिया के मानचित्र पर स्थापित करने के लिए कई नई पहने की जा रही है इसी कड़ी में सर्यू नदी पर पूर्श सेवा के बाद अब श्रधालों और पर्यटकों को होट एर बलून के जरिये आयोध्या के मठ मंदिरों के शिखरों के दर्श कराये जा सकेंगे अब 999 रूपय में श्रधालों को आयोध्या के सारे मठ मंदिरों के दर्शन हो जाएंगे वो भी आसमान से ये उनके लिए किसी सौगात से कम भी नहीं है तो कैसी लगी आपको हमारी ये जानकारी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं बाकी धर्म कर् किये सब्स्क्राइब कीजिए हमारा डिजिटल चैनल और देखते रहें न्यूजनेशन स्तुति